और चलिए राजदानी बोपाल से इस वक्ती बड़ी खबर नव निर्बाद चुत्य मुख्यमंत्री का आज श्रपत ग्रहन समा रहो होगा प्रदेश के नए मुख्यमंत्री महौन यादब आज श्रपत लेंगी लाल परेड ग्राउंड में उनका श्रपत ग्रहन समा रहो सब्सक्राइब दोपहर के समय कारीक्रम रखा गया है कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी इस श्रपत ग्रहन समारोह में सामिल होंगे इसके आलाबा जिप्टी सियम के तौर पर जग्दीज देब्रा राजंदर शुकला भी श्रपत लेंगे करीब दोपने की ववस्था लाल परेड ग्राउंड में की गई है और तस्वीर देखिए तैयारियां पूरी है मंच सजच चुका है पूरी तरीके से तैयारी हो चुक और देखिए मुख्यमंत्री सिवरासिंग चोहान और नव निर्वाचित मुख्यमंत्री महान यादब एक राजपद और गोपनियता की सपत लेंगे लाल परेड ग्राउंड में ये पूरा कारिक्रम होना है कारिक्रम की तैयारियां पूरी हो चुकी है मंच सब्सक्री नरेंद्र मोदी तरीके से लिए बुपाल आएंगे कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी इस दोरान सामिल तो डिप्टी सीम के तौर पर जगदीज देबडा और राजजंदर शुकला भी सपत लेंगे और करीब दोहजार से अधिक लोगों के बैठने की इसमें विवस्ता की गई है मंच पर भी मौजूद रहेंगे और कई राज्यों के मुख्यमंत्री के अगर बात कि जए तो मुख्यमंत्री योगी आदेपतनात और उत्राखिंदिके मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामी भी शामिल होंगे तो राज़दानी बोपाल से ये बड़ी खबर चित मुख्य मंतरी का आज शपत ग्रैन समा रहो हो है देश के नए मुख्य मंतरी के तौर पर मोहन यादव शपत लेंगे पद और गोपनियता की बोशपत लेंगे लाल परेड ग्राउंड में ये पूरा कारिकरम होना है जहां प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, ग्रह मंतरी एमत शपत समेथ कई दिगज स्वामिल होंगे इसके अलाबा कई राज़ियों के मुख्य मंतरी भी स्वामिल होंगे के तौर पर राज़ंदर सुकुला और जग्दीस देबला शपत लेंगे और स्टेडियम में लगभग 2000 से अधिक लोगों के बैठने की विवश्था की गई है मंच पर भी दो दर्जन से अधिक नेता मौदूद रहेंगे और इसी बीच बदली रहेगी शहर की ट्राफिक विवश्था तो बड़ी कवारी आपको बता दे राज़ंदर बाचित स्टीम का शपत ग्रहन समारो हो आज होगा